भारत में कोरोना की दूसरी लेहर में दूसरी बार गिरावत आई है पिछले 24 घंटे में 2,8,714 नई केस सामने आए महीं 4,000 से ज्यादा लोगों की जान चली गई देश में कोरोना रिकवरी रेट 88.7 प्रतिशित हुआ एमपी में 24 घंटे में 2,422 नई कोरोना केस सामने आए 24 घंटे में 68 लोगों की माउस प्रतिश गड़ में 24 घंटे में 3,506 केस सामने आए महीं 77 मरीजों की कोरोना से भी माउस दुन्या में अब तक 16 करोड 84 लाग 28 ज़ादा केस सामने आए महीं अब तक कोरोना से 34 लाग से ज़्यादा लोगों की भी मौत मोखिमंत्री शिरा सिंग चोहान आज कोरोना नियंतरन को लेकर जनता से समबाद करेंगे समबाद में अल्लॉफ को लेकर होगी बाक्चीत वैक्सिन की उप्लवधिता के लिए कर हुआ था ग्लोबल टेंजर का फैस्टा मोखिमंत्री बुपेश बगेल आज दुर्ग और भिलाई की सौगात देंगे 110 करोड रुपे की विकास कारियों का लोकारपण और शिलान न्यास किया जाएगा वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जरीए पोगा कारिक्ट मध्यप्रदेश में कोरोना संकट के बीच संक्रमन की तीसरी लहर से निपटने के लिए मध्यप्रदेश सरकार सजग नजर आ रही है इसे लेकर प्रदेश सरकार की द्वारा मध्यों के समू का रठें किया गया कि समू अस्पिताल में सुविधाओं और भविश्य की रणनीती पर काम करेगा दंतेवाडा में दक्षिन साब जोनल ब्योरो ने प्रेस विग्यप्ति जारेकर बताया कि अंद्रूनी अंचल में नकसली और आम जनता को कोरोना नहीं हुआ है 36 गड़ में आज से सुभा 9 वजे से रात 8 वजे तक खुली रहेंगी शिराप की दुकाने आपकारी आयुक्ति ने जारी की आदेश अब ऑनलाइन शिराप की डिलेवरी होगी बन कोरोना काल के बीच अशोक नगर जिले में विधायक और अधिकारियों के बीच तालमेल स्थापित नहीं हो पा रहा मामला बीमो से इस्तीफे से चुड़ा हुआ खबर गौलेर से जहापर बॉलिवीड एक्टर सोनु सूद ने बच्ची रेनु शर्मा से वीडियो कॉलिंग के जरीए बात्चीत की और इंजेक्शन का प्रबंध कराने का भरोसा ने दिया जबलपूर में इंडिया नियूस की खबर का असर एक बात फिर से देखने को मिला है जहापर कृशी उपरज में कोरोना प्रोटोकॉल के उलंगन मामले में संग्यान लेते वी जबलपूर कलेक्टर का मवीश शर्मा ने मंदी सच्ची को नोटीश जारी किया और पुलिस टीम को भी आतिरिक से डूटी लगाने की बात कोरोना तूलकीट मामले में दिल्ली पुलिस ने ट्वीट इंडिया को भेजा है ट्वीटर इंडिया को भीजा संभीत पात्राव के ट्वीट को मैनुपलेट मीडिया बताने पर जवाब बांगा कॉंग्रिस ने लगाया सोशल मीडिया की आवाज दबाने का रूँ चक्रवात यास का दिखने लगा है असर और इशा के सिलेरू नदी में पल्टी नाव आठ मजदूर लापता एक का शौफ मिला राहत और बचाव का रिजारी चक्रवाती तुपान यास को लेकर अलट पर पशिम मंगा से मंता बनरजी और राज़िपाल धनकर ने लिया कंट्रोल रूम कर जाए पेन्बी घोटाला केस में भगोडा मेहूल चौकसी अब एंटी गुहां से भी भागा तीन दीन से तलाश जारी 2018 में भारत से भागा था मेहूल इसाना दोलन के समर्थन में पठियाला में नवजोव सिंस सिध्धु ने फैराया काला जंडा तो अमरसर में बेजी साबिया ने भी छट पर खाला जंडा फैराया रामदे की खिलाफ अब राज्यों की मेडिकल एसोसियेशन ने खुला मोचा उत्राखन में कारवाई के लिए सीएम कुली की चिट्थी सिंगापूर ने और स्थाय तोर पर एक कोवीड नाइटीन रेट टेस्ट को मंजूरी दी है साट सेकेंड के भीतर कोवीड नाइटीन से संग्रमी शक्स का पता लगा सकता है बेलारूंग द्वारा 26 वर्षी सरकार विरुदी पत्रकार को गिरफतार करने के लिए स्कैजीनी वियेन में एरलाइन्स, एरक्राफ्स और सिंगापूर एरलाइन्स ने अब बेलारूस के उपर से उड़ा नव भरने का फैस्टा है अमेरिक राश्च्पती बनने के बाद जो बाइडन पहली बार रूस के राश्च्पती ब्लादीमीर पुतिन से 16 जून को मुलाकार करे इस महिने पैट्रोल और डीजल की कीमतों में तेरी भी बार इजाफे की बाद दिल्ली में पैट्रोल तेज़ पैसे की बड़ोतरी के स्था 93 लीटर की पार पहुँच चुका है Cellular Operators Association of India ने टेलिकॉम डिपार्टमेंट में OTP अथोर्टिकेशन के जरिये मोबाइल सिम को प्रिपेट और पोस्पेड में बदलने की सुईधा देने का प्रस्ताव दिया BCCI ने IPL की बाकी बचे 21 मेचों को लेकर तीन हफते की विंडो तलाश ली है ये मैच 18-19 सितंबर से दुबई में शिरू हो सकते हैं टेलगुप फिल्म अभिनेता जूनियर एंटी आर ने मंगलवार को ट्यूइट कर बताया कि वो COVID-19 से उबर गए है उन्होंने लिखा कि COVID-19 को गंविरता से लेने की जरूरत है